हम आज मिशन कंव आभि में आपको करेंग लेंज खेंट के अपकेशकेश लेंज कि इमिज फोरमेशन डृगराम बनाना शिखाऊ जिसमें आपको क्या बताना टॉर्षी ॉयार उफिंज purely सत्तूइर कалась बनते हैं तो हमारा फरस्ट केस है वो क्या है ऑग्जेक्ट एप्लेस्ट बिन इंफिनिटी एड ऑप्टिकल सेंट ऑफ कने केव लेंज सबबसे पहले आगुए देख लेना कि हमारा लेँडाने कौन सा दिया गया सब्सक्राइब काई लेंग्डारी लेंग्राम शोविंग प प्रेंसिपल एक्सेश द्वाया करना है आपको इसी तरह की चेट एक्जांपकर के अदर मिलेंगी यह प्रेंसिपल एक्सेश इसके बाद क्या करना हैं अब कुझ बना लीगार करना है तो आप इस तरह से और आपको लाइन अपसाइड और फॉर लाइन डाउन साइड लिसकते एक इस दोट्र लाइन बना ली दी और आपको लेंस ड्रया करना है आपका मुझा और कशी से यह आपका कि इस तरह का आपका इसके बाद क्या करना है देखिए आपको कंपास लेना है कंपास लीजिए और कंपास का यूज किस तरह से करना है कंपास यह हमारा अप्टिकल सेंटर होता है कंपास को एक तरह फिक्स कीजिए और फिक्स वान यह टू इसी तरह कि आपको कंपास को यह अप्टिकल सेंटर यहां पर रखना है सबसे पहले आपको यह काम करना है इस तरह से चाप यानिकि आरक लगा लेनी है अब इनके आप labeling कर सकते हैं यह क्या है यह आपका है f यह होता है टू एफ क्योंकि आपका यह आपका टू एफ एक्जाम में क्या है आपको f1 या 2 f1 इस तरह भी दे सकते हैं आपको इदर f1 f2 हो जाएगा इदर आपका f2 2 f2 तो दोनों ठीक है बिल्कुल सेम प्रोशीजर फ जो अगर हमालो f देते हैं अगर f लिख दिया तो f यूज करना है अगर f1 और f2 देते तो f यहां पर इसकी जगह है आपको f2 2 f2 लिख देना है अब इसके बाद देखें क्या लिखा है object placed at object is placed between infinity and optical center of lens और दोगा दी ray diagram showing position size and nature of image तो object कहीं भी रख दीजिए याद रखिए कंकेव जो आपका lens होता कंकेव lens के अंदर जो image form होती है कंकेव lens के अंदर image हमेशा virtual form होती है virtual विर्चुल क्या होती है आप जब lens से देखेंगे तो आपको इस तरफ अगर image बनती है लेकिन image इसमें हमेशा left side बनती है तो image बनेगी विर्चुला यह बना के दिखाते हैं आप कहीं पे भी object को रख लीजिए मालो आपने object कहीं पे भी यहां यहां जहां मन करें आप इसको रख सकते लिकान ऑप्टिकल सेंटर तो यहां प्टिकल सेंटर है यह हमारा क्या होता ह यह ओता होको ऑप्टिकल सेंटर होता हुआ यह जो पोइंट होता है इसको बोलती ऑप्टिकल सेंटर घा यह on liar अपने अब अब आपकी बोदுकल सेंटर करें दो आती कि अव Walk इस्यार को नहीं क्यीया है तो आप मालो प्जैक्त आपको मेरिप ले लिया आपका तीन ला हिन देखिए किस्ट इव्य करने के अजिए हमेशा बिलकुल पीरल ले यह उपको फॉर्स्ट आर दून की अबज्चक्त सरे उप इसन्ट सेमिश्ट है यह वाला सब मिल या कि छुट॥्ट के क MS जुट आपकी अमेश्या की आमẽश्या फले का कि ईसे फर्स्ट कुई आपकी है इस तरफ यानि इदर क्या इस फोक्स से जाने के बजाई सिंस्ट और पार क्रीज़ा आंसोर यह विच्व नियुक्त एस तक है इस kind तना से कहते हमां है जो फोक्स से आठको पास होती है तुमक्ने बीद्व से डाइज ह्एं वह स्टकने इसन तरह इसा है आपकी ऑर पाइस घाटाथ मेछ आकर ने हम से सेटों यह हमारा उप्टिकल सेटो है इससे दिखानी पॉइंट पॉइंट दिखाने आपको बिल्कु स्ट्रेट पास उते हैं इस जाती है तो इस थी आपकी फर्स्ट वेज़ पैरल्ल टो प्रेंसिपल एक्शी यह इसको यहां पे काड़ती हैं और यह दाए तरह से आप इस और एदर होगी आपकी अप्टिकल से पास हो रही है तो उन्हों जहां पे मिलते हैं यहां पे मिलते हैं यह किया बनी आपकी image फोर्म हो गई है यापका क्या है image जो थी यह देखें यहाँ पी इसलों प्यर्व फरव डयां से बना नरी एंगा पोईंट आपका यहाँ से इस तरह से तो आपका यह वाला ऑब्जेक्ट था इसकी मेस कहा बनी आप यहाँ मेस्ट बनी हैं तो आप देक सकते देखी तेन लाइन ऒब फॉर्म हुई है वह बिलकिल एक सेथे हूए कम में है इसकी चाहिए तो आप नेमिंग भी कर सकते हैं degradation मैन लेबलिंग करना था आप डाना एक यह से यां तक लेना गारएक्ट ऐसको हल वी ही तैश्टबिट. यानि इसमें आपको सिर्फ इतना ही करना था यह उब्जेक्ट लिया तीन लाइन में फर्स्ट लाइन जो आपकी इस तरफ गई आपकी ए से यहां तक लेके आनी है और इसको क्या करना फोकस से पास कर देना डोटी दिखा है क्योंकि यह रेज जो हिदाई तरफ जाने के बज लिखना है तो देखे आप देख सकते हैं अब्जेक्ट की जो इमेज फॉम होई कहां ही देखो एफ और ओ के बीच हुई है तो जो इमेज फॉम हुई है तो देख सबसे पहला क्या बताना है इसके इंदर आप से पूचा पोजिशन ओफ इमेज का मतलब क्या है कि आपकी इ यह ओप्टिकल सेंटर है यह क्या फोक्स है है तो कैसे बीट्मीन है है बीट्म एफ एंड ओप्टिकल सेंटर क्या आपका ओ यानि कि बसे लिखना आपको बिट्विन दी एफ एंड ओ पूरा भी लिख सकते अगर आप साहे तो ओगी क्या आपका ओप्टिकल सेंटर और सोट में लिख सकते हैं सोट में या आपका ओप्टिकल सेंटर यानि हमारी जो इमेज फॉर्म होई है वो देखिए एफ एंड ओ के बीच में फॉर्म होई है सेकिन क्या बताना साइज ओफ इमेज जो साइज देखी कैसा है तीन लाइन में अबजेक्ट लिया था लेकिन ज इसको क्या कह सकते है आपकी समोल अगर माय आपको या दरे वेरी समोल है वैरी समॉल तो वह रिली सोटरी बनी इसलिए इस लिए निए थर्ड जो आपको देखिए आपको नेचर बताना हो था इमेज आपकी एरेक्ट है विर्टुल है तो आई यू कैन सीए इमेज सबकेंड है को काल परिशन रख और ही काल परिट के मेंं कि मैणने एंगर predictive ऋप्जेक्ट कि यह वारे हैं किसे का कोई वाकर आज एफिनिटीव कहीं पर रखाओ इस से लेफ साइड में कहीं पर आप अब्जेक्ट रखेंगे कनकेव लैंस के अंदर इमेज हमेश्या कैसी फॉर्म्ड होगी आपकी विर्चुल एरेक्ट इमेज फॉर्म्ड होगी ते फर्स्ट पार्ट इसके अंदर आपके कनकेव लैंस के अंदर क्या आपके टू केस बनते हैं दोनों केस में क्या इमेज हमारी विर्चुल एरेक्ट बनती है तब क्या है अगर ऑब्जेक्ट प्लेस्ट इंफिनिटी ऑफ कनकेव लैंस डगा ए डियागराम शोविंग पोजिशन साइज निचर यानि सबसे पहले बस आपको देखना यह क्या दिया लैंस है या मिरर है तो यह कंकेव लैंस डाइगराम में आता है तो सबसे पहले बस आपको यह देखना है कि हमें दिया क्या है तो देखिए करिए सबसे पहले वहीं सेम प्रोसीजर फॉलो करना है आपको सबसे पहले हमे लेंज ड्राया करना है यह होग यह अगया इससी की प्रेंचिलफीप लेगा कि इसके बाद कि बताया आपको एक आपको ड्टी ड्रो करना है तरह से भी सुचि को ड्रूबलाइल लाइन तो यह आपका इस तरह क्या होता है इसकी क्या करना है अपका पास की अप्धाउने करें सब्सक्राइब आपको बोट साइड में आपको स्वाप इस तरह लगानी है वान टू है वान टू है इसके बाद क्या लेबलिंग कर देनी है लेबलिंग क्या है आपकी कौन सा अब्जेक्ट यह क्या बोलती है हमारा यह जो पॉइंट आया है यह पॉइंट होता है ऑप्टिकल सेंटर यहां है दिखा दीजी हमालिया पक यह उर्टिकल सेंटर है यह बाला यह क्या है हमारा यह आपका एफ इट वाइस होसा ए्फ यह अवैस आफ यह हम क्या करेंगे अब्जेक्ट यहां दिखाना नहीं सिद्धिया आपको तीन रेज ले लेनी है महां लेजिए कि देखिए तीन लाइन चोड़के मैं यहां ले ली है फर्स्ट वेज आपकी डारे की इस तरह दिखा दीजिए यहां तक इस तरह है वान एक आपकी यह आपकी से है यह जो आपका soft primitive पर इंसी दिए टो पस तब इस तरह दिखाना है इसके बारस आपको बते पर लेंख को पर रिए जाने की बज्वाइब रिज और जाने की उसको इस तरह तरह दुधा है स्कूद्र लेकिती दिखाना है। तो इसको अंध्री तरफ ले आना या यह जो आपकी यह रेज है उधर जाने की बजा इसको इधर अंध्री तरफ लेकर आना डोटी-डोटी दिखा दिए ऐसे किशो यहाई मेरे इस फोकस से यहां पर और इसी तरह यह जो गई हैं यह इस तरह आपके करने तो यहां बनती है और इसको सुल टैराम जो आपका हुता है इस तरह आपको बना देना तो डारेक्ट्शन है जो आपके यह ने यह सी शूरख Major थी ऐमनेंग फोक chef यहां पे क्या होती है आपकर को मिलते दिखाई देती हैं इस तरह भी से दिखाना है और एक्टवल में कहा गई है इस तरह गई तो आप देखेंगे इन्फिनिटी ने उब्जेक्ट बहुत बड़ा था इन्फिनिटी आप यहां पर बहुत बड़ा था लेकर यहां पर इमेज जो बनी धे कि बिल्कुल बहुत सोटी मेज बनी है तो यहां पर आप इमेज का आपको क्या बताना पॉजिशन ओफ इमेज तो पॉजिशन ओफ इमेज होगी वह कैसी होगी आपका साइज कैसा होगा आपकी जो इमेज फॉर्म हुई है वह किस पर कार की है तो पॉजिशन ओफ इमेज क्या है आप देख सकते हैं पॉजिशन ओफ इमेज की देखो focus के ऊपर इमेज बनी का बनी है एक focus इमेज फॉर्म एक एक focus लिए फॉर्म थोकस थीक है सेकिने साइज ओफ इमेज जो है का साइज बहुत एक ब्ल पॉइंट में इस्वनी क्या जो बनिए पॉइंट यानि ले क्या भी नी बहुंवक हाइली दिमिस्ट ये कैसी में बनी है आपकी हाई ली हाई ली दिम नी कि अ कि अगर मालू यह आपको याद ना हो तो आप लिखते हैं पॉइंट साइज इमेज बनी है कैसी मेज बनी है पॉइंट साइज इमेज पॉइंट साइज्ट वो तीसरी जो है अगर आप देखें निचर ओफ इमेज निचर ओफ इमेज बताया आपको अमेशा करने केव लैंज के अंदर विर्ट्ट और एरेक्ट इमेज बनती है कैसी बनती है विर्ट्ट एंड एरेक्ट इमेज बनती है तो अब विर्ट्ट वर्ट्ट कि विर्ट्ट इमेशा एरेक्ट होती है बस्ति मांक में बिठा लिए आप तो यह दो केस थे आपकें के अंदर इमेज हमेशा आपकी डिर्ट्ट बनती है फोंट इसे इसे पर जोंट्ट इस तरह एंड और इस तरह से आपकोड़न रखनाना है और अपजेक्ट रखना का देखिए आपका इस ओप्टिकल सेंटर और यहां कहीं पेपर के बीच में प्रब्या सेंटर बनेगी तरह बने गया तो आपको क्या करावत पैरल टुटू इस प्रेंशिप्ल एक्सिस पासिस्टू फोकस सिंस्टू फोकस और सेकिंड पासिस्टू अप्टिकल सेंटर जाहें मिलती है इमेज बनती है काई अडूं सोटी आगे अब देखिएं। हमारे पास कोन सा दीया आगा देज़ें पढ़िए और उपज bisa फेकिस्ट एट divisions कि मेरेंृ लेंस यह इसे बड़े हैं को इस पैले क्या करना ना यह देखनार एक या लैंस तो हैं यहांपर लैंश फेले सेbasis कि सबसे पहले हैं अब कर फिर एक्सिस कीत है तरह से इसके बाद क्या करते हो देखिए लेंस बनाते वक्ति एक हमक्नो के हो एक सब्सक्राम्ख का होता है इस तरह से यह हो गया अब कनवेक्स लेंस तो कनवेक्स लेंस कैसा होता है यह आपका जुटा है जी जो हूंता है यहANDne मेक्स लेंस होता है इसतरह का जो बीजर मुझा होता है जरकिया को से सबासरे 25 कहीं होता है मत जब responsive जिसे मौता किनारों करना है optical center पर रखना है यानि जो मिर था प्रक्ष के समय आपका क्या था पोल था यह पिक आप का उप्टिकल सेंटर है दोनों तरफ आपको क्या आप आप लगा देनी यह फोकस की यह त्वाइस और फोकस इधर इसी तरह इसी तरह इधर दोनों तरफ दिखाने इसमें यह एं आपको दिया है पपर केंदर यांपे मिल जाएगा एफ 1982 हो घागा पर एफ टू ऐथ मोझा ऊपको यह पी तो ऐने की आपको कि चाहरा और की यह टू अब टू टू एफ टू टू दीसी मिरर में किया था और ची इस एंट और विचर यहां पर क्या रहता है पोल जगो टीकल कि यहापका इधर इस तरह से दिखाने के लिए inflict पर तो आप यहाँ पे डिड़ दिखा सकते कि यहांपे क्या ऑबजेट कहाँ पर आपका इस तरह इसे दिखा लेता हूं कर-ब इनफिए इंफिनिटी इंफिनिटी पे जब भी होता है तो याद रह uns एक्रिछ इमेज हमेशा फोकस्ति कनॉइसे से बनाए भिखर हो despite शिंगल पॉइंट ब्रा-एक इस फोक्स पे यह पर्मare करता है आज पह्या होर से इस पास होने के बाद इस सिंगल पॉइंट पेनि फोक्स पे आपके कनफरज हो जाती है इस तरफ जाना है को गिंधन हो जा ओज शरह जो रेज घरी कि फ़स्ट ये फ़स्ट ये सेकेंड ये थर इस पॉइंट पे आके आपकी एक कनफरज हो गई है तो यह आपका डाइग्राम था जो जो ऑब्जेक्ट इमेज एंड नेचर ओफ इमेज तो याद रखिए मिरर में हमेशा बाई तरफ बनता है इमेज अगर बाई तरफ बनी तो रियल होती है लेकिन जो कन वर्जिंग लेंज कर दाई तरफ आपकी रेज मिलती है तो उसे हम को लते हैं रियल इमेज है तो जब उबजेक्ट इंफि बताएंगे अगर मानलो आपका एफ ओन एफ टू दिया गया है तो यहां पर लिखना पड़ेगा आपको एट एफ टू अगर मानलो आप एफ एफ यूज करते तो सिंपल लिए एट फोकस पे सेकेंड साइज ओफ इमेज तो देखिए अब्जेक्ट बहुत बड़ा था देली दिमनेस्ट याली सेकते हैं पॉइंट अब्जेक्ट अब्जेक्ट और उर्फ फॉ पयंक्त ऑप एंय। ह्ली स्ट फर्केयोन! ही से तरव की इत्र इंश कंदेरी इमेज है याक टेक्म में अदर और यह लिए लिए घमेश है का टीज होती है क्या बनी मेंजी आप की निचर कैसी है रियल कि रिए है डियर दो वास्त पर यह रियल एंड के अंट है कर यह चाहिए आप यह यह में आपको यह ती इन वर्याप्टि होती है अश्राइब आप देखी किया था दो अब्जेक्ट प्लेस्ट इंफिनिटी तो इमेज फोकस हाइली दिमिस्ट पॉइंट अब्जेक्ट रियल एंट इन वक्तिड तो कि अगर ना फस्ट रिज पैरल जाएगी किसे पास होगी फोकसे पास होती है और सेकिंड आप देखेंगे अप्टिकल सेंटर से तो यह था आपका फर्स्ट केस है और अब्जेक्ट इस प्लेस्ट बियोंड टू एफ-1 ओफ कनवेक्स लेंज ड़ा एरे डाराम शोविंग दी पोजिशन साइज नेचर ओफ इमेज फॉर्म्ड यानि इस सबसे पहले क्या देखना है लेंस है फिर लेंस कौन सा क सबसे पहले क्या करना है आपको प्रेंश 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 प् कि आपका पर यह पंदाना इसके बाद कि या करना आपको लेंस करेंक है कौछसा लेंस अभका को घर उसका हुता कि मटनवेग्स नेंस जो है भी से ठीक होता है और पे क्या हुथT यह थिन ओता है यह रियूत से मोटा किनारों पेप्तला और इसके बाद ये क्या जो पॉईंट मिला इस पॉइंकों क्या बोलते हैं यह ता मँरा D Optical Center उसे दिखा देते हैं ओ यह जो पॉइंट है यह हमारा क्या है Optical Center से बद कम पास लेनी है कम पास को Optical Center में रखना है दोनों तरफ से आपको इसको एक फस्ट आरा यह फोक्स के लिए त्रफ करना है राया एंड शाइड ही फस्ट है सेगिंड क्या हो गया आपकी 2F तो बढ़ा देते हैं इसके बाद क्या करना है लेबलिंग करेंगे यह क्या आपका यह फोकस है अब देखो क्या F1 है तो इधर क्या हो गया इस तरह यह क्यों चैनल है रहा है तो इसके बाद देखना करें बियूंड टूएफ वन से इस तरफ रखा गया तो अबजेक्ट को कहीं पर ले ले ती क्या हो अपको माल अबज़क्त यहां रखा है तीन लाइन में ले ले देदे बिल्कुल पर प्रपेंडरिक अधिक उसक्र तपरेंज झोगा तो सप्सक्राइब जाए कि तुर् 1 प्रेंश्थों इस तरह से परल टू यहां तक लेकर आही कि जाने के बाद कहाए कि आपकी दाई तरह लिए तरफ नहीं होगी कि फॉकेस लाइन घृम ने रिखादेना पास कर देनी है तो यह आप कि दर गई से कि किया करने है लिगो उप्तिकल सेंटरे से यान समस्ट लाइन फेक्राइन है ओकनाइफ को यह उट्र लांइन यह देखाई हky निए आपका यान देखिए आरे उप्तिकल सेंटर यहां देखिकल सेंटर को था यहां ते रिखर गे decre1 वहां आज यह आपका और यह आपका और यह आपका और अप्टिकल सेंटर बिल्कुल द्यान से पासकर मैं इसको जहाँ पे मिलेगी वहीं पर क्या बन जाएगी आपकी इमेज फॉर्मड वुई है का बनी देखिए पॉइंट मिल गया आपको यह पॉइंट इसको मिला दीजिए इस तरह से तो यह आपका ऑब्जेक्ट था और यह क्या बनी है आपकी इमेज बनी है इसका नेम लिए सकते है आप A B योगा A डैस B डैस तो फर्स्ट रेज पैरल गई यहां से पास हो गई एप टू से यह फोकस से पास हो गई से किसे पास होगी ऑप्टिकल से यहां मिलती है वही हमारी इमेज फोंड होती है तो यह डायराम था इसके बाद आपको बताना पोजिशन ओफ इमेज बताना है तो अब्जेक्ट कहां पर आप देख सकते डायराम से पता चल जाएगा जब ऑब्जेक्ट बियोंड टू कि तो एक बियांड रड़ देख करें में अर्ड़ एफ एफ त einzाफ टू ती एफ तू और एफ डीमिशं लिदेना को बीट्वेफ संदेंस दी है बीट्वी आफ टू एफ टू एंड टू एफ टू आप टू कि आपका हो गया पॉजिशन ओफ इमेज सेकिंड क्या बतानी है इसाइज ओफ इमेज तो आप देख सकते तीन लाइन यह तो तीन से कम है तो इसका मतलब क्या जो इमेज फॉर्म रुई है वह छोटी बनी है आपकी जो है एन इमेज फॉर्म लिजे स्मॉल या आप दिमनिस्ट भी ले सकते हैं अब दिमनिस के लिजिए या स्मॉल के लिजिए स्मॉल इमेज बनी देखिए बुक में आपको डिमनिस्ट मिलेगा थर्ड है नेच्चर ओफ इमेज तो याद रखिए रियल इमेज बनी है दाई तरफ लैंस के जब भी इमेज बनेगी उल्टी मेज भी मिलती याद रख लीजिए उल्टी मेज अगर बनती अब्जेक्ट की तो हमेश्य क्या होती है वो कि अगा पर रियल एंड इनवर्टिट तो अब जैक्ट आपका ब्योंट टू एफ रख था तो आपकी जो मेज फोर्म हो एफ टू और ट्रेफ टू के बीच में बनी है सेकिंड शोटी स्मॉल बनी है डिमनिस्ट है एंड रियल एंड इनवर्टिड बनी है करें अब प्रेंस्ट पॉन कंवेक्स लैंस तो किंवेक्स लैंस यह सब्सेब्स कह एक्रों मेर्या यह ड्याएं को लेंगाए इसके बाद क्या बताया आपको Converging Lens Convex Lens है आपको इस तरह लेनी है मालूब एट स्टेट लाइन डोटी डोटी ले लेते हैं इस तरह से च्यार लाइन में बनाता है इसके बाद क्या है आपको आपको Mirror बनाथा लेनस कुछ साली Nina Convers elder ऑन्यlica का इस तरह का उता का जो बीचे होता है और से तीन होता है इसके बाद क्या बताईए कि आपका इसको बोलते Optical Center कहते है वो इसका सीम्बल इसको द्यान देना है इसके बाद क्या है आपको कम-पास लेना कम-पास रखे यहाँ पे देखो फुर्स्ट यह फास्ट टार्ग मैं एफ एक वन के लिए एफ के लिए टू इसी तरह क्या है लाई तरफ इस तरह बरेद्यान से करना है कि मैं स्कैट पैन यूज कर रहा हूं आपको क्या यूज करना है आपको पैंस यूज करनी है विजीबल दिखाई देश लिए यूज कर रहा हूं यह आपका हो गया इस तरह से अब लेबलिंग करते हैं तो यह क्या आपका कि एफ वन गिवन आपको देखो न और यहां पर दिया ना हो तो आप एफ ब्यूज करते हैं यहां पर एफ वन यह कितना है टू एफ नंट इसी तरह एफ तू दाए तरफ टू एक्या होगा तू एफ तू इस तरह से अब औज्छेट कर देखो अब जैडिट इस प्लेस्ट ना यानि ऑबजेक्ट आपका टू एफ वन पी रखा गया है तो तूइफ कुन सा यह वाला दो कुल प्रैरल लेना याँ आपको तीन नारी पे लिया तीन लाइन पे मैंने लिया अपकर में इसी तरह की सीट में रेगा बनाना इसके बाद क्या बता है आपको फस्ट्ट एस के घैड़ी है भी तो इसलाइण के स्टैट है कि इस तरह नहीं राइन तक लेकर अना प्रेस्ट के फैरलल पॉर कान से पास कर देनी है यह इस तरह से इस फोकस बर्स यह पास कर देनी है यह जी याद रश promin record 2-1 बनती है तो बिल्कुल एक से किंग आए गिया आपकी आपकी को अप्टिकल सेंटर से जाएगी तो यह प्टिकल सेंटर है यह आपक्टिकल सेंटर है यह आपका आप्टिकल सेंटर से जाएगी इस तरह से तो आप आएंगे कि जब आपको अब्जेक्ट टू-एफ-वन पर उता है जो इमेज बनती है वो भी कहां बनती है हमारी टू-एफ-वन पर बनती है इसको मिला दीजिए बने गया आपकी जो है जब ऑब्जेक्ट कहां था आपका टू-एफ-वन पर था इमेज भी टू-एफ-वन पर फॉर्म होती है रेज कोर्स का मतलता है डारेक्शन दिखा दीजिए इधर सी फर्स्ट वेज गी प्यारल टू प्रेंसिपल एक्सिजिए प्रेंसिपल एक्सिज पास होई है ऑप्टिकल सेंटर से पास होगे दोनों कामेली यहां पर जा मिलती है वह इमेज फॉर्म होती है लेवलिंग कर सकते हैं यह माले अब्जेक्ट आपका एबी था क्या होगा एडैस बीडैस तो यह डायराम तो आपको बनाना था जब ऑब्जेक्ट कहां होता है तो इमेज भी टू एफ टू पर बनेंगी बिल्कुल सेंबनती है अब आपको यहां पर दिखना लिखाना है आपको पॉजिशन ओफ इमेज तो ऑब्जेक्ट जब आपका टू एफ वन पर था तो इमेज कहां फॉर्म होई है आपकी एट टू एफ टू एफ टू एफ टू कंफीज नहीं होना वैसे सेम होती है तो मैक्सिमों क कुछिशन के दर एफ फ्वन दे दिया तो इदर लैफ वाले ओने ये तरफ वाले एफ टू टू एफ टू एफ टू करने हैं और यहां पर एप लागिया वहां पर यह प्याइफ हो जाएगा यह टू एफ तो एफ आफ वाइं डिको 1 2 3 तो यहां भी 123 है तो एक टूफान फटेंशेंट इमेजभी टूफ लोग अजय साइज और दो यह लुक्त इमएज बना है सेम साइज इससे बनी है ठीक निटर आफ इमेज्स ह। नहीज बनती है इन वोगी बनती ते इन एविदी में रहत हुआ है कि इन वा देड अ एद अरिया रियल में इन इन विट रोती है कि इन विट रिमेज तो क्या बनती एरियल तो इसके बाद क्या लेना है आपको प्रेंसिपल एक्सिस गुड़गा कर लेना यह होगा आपका प्रेंसिपल एक्सिस इसके बाद क्या बताया आपको लैंस बनाना है लैंस के लिए बताया है एक पीच में बिल्कु स्ट्रेट लाइन इस तरह से मालों च्यार लाइन सोड़ेता हो पर च्यार ले लिए च्यार न तो यह हमें क्या मिल गया है यह हमारा जो पॉइंट होते हैं ऑप्टीकल सेंटर कहते हैं ऑप्टीकल सेंटर और से दिखाते हैं इसके बाद कमपास लेना सेम प्रोसेस है फिक्स रखना है यह आपका है यह प्रोसे आपका टू ए है इसी तरह दाई तरह बो या आपका है यह और यहूंगा आकड्यकल से लियवल्ली टू आफ्पर यह यह थे ऐत लिखोपना तो यहांपा क्या रखेंगे यह दो और यह और दो गम हो बास इसके बाद देखना कारख देखों त्युन मेन एफ़ुट्र यह रखा गया है इन दोनों के पीछ में यहा पर यहांसर यां पर का उबज Εक्ता है जिसके यापको इमेज बनानी है सब एक इन चेह सेंडसे जाएगी पैरल तू इस परेंसे प्लैक्सिस के पैरल जानी है तो यह दिख इदर आपकी फस्ट वेज्ट यहां तक लेके गई कहां से पासकरा देनी है फोकस से पास करा देनी दाई तरफ तो यह देखिया इधर इस तरह से यह गया सेकिंड क्या है आपकी ऑप्टिकल सेंटर से पास करानी है और यह इस तरह से इसको बढ़ा दीजिए इस तरह से देखिए इधर और इधर यह आपकी इधर वाली है रेड़ वाली है बिल्कुल वही आपका लेंज मेरी की तरह है ऐसे तो इमेज जो फॉर्म होती है आपकी यहां पर फॉर्म होई यह देखिए इस तरह से अग्यां करती माले यहां पर जो दोनों मिले है आपको देखिए यहां पर इमेज फॉर्म होगी आपकी इस तरह से यहां पर बढ़ा देता हूं यह वाला तो देखिए जब ऑब्जेक्ट कहां था आपका ऑब्जेक्ट बिट्विन F1 और 2F1 था तो इमेज फॉम्ड हो यह बियोंड 2F2 है बिलकुर सेम आपकी मेर की तरह है रेस कोर्स दिखा सकते हैं और जाङ के हुसित फॉक्सक्राइड इस जांसेसे पॉक्सच हो गया आपकी ओकटिकल से पास थो कि दोनों जामिल टेमारी नों तो थे मालिव है और विए बीए और यह क्या हो गया है एडैस बीडाइस तो यह हो गापका डायरा इसके बाद क्या बतानी है आको त्रम बतानी है कि आपका पोजिशन ओव इमेज कैसी देखो व्यूंड टो एफन बनी है तो इमेज कहा बनी है बीयूंड सो देखिए आपकी जब ऑब्जेक्ट f1 to f1 था तो ब्यॉंड टू एफ टू ब्यॉंड यानि कि 2 f से परी ब्यॉंड ब्यॉंड टू एफ टू दो एफ से देखें दो एफ से पिछे बनी है पियॉंड टू एफ टू उप साइज ओफ इमेज दिखाई देरों कितना बड़ा काफी बड़ा देखो ना इन लार्ज्ट बहुत बड़ा बना है इन लार्ज्ट तीसरा केस के निच रोफ इमेज यादर की दाई तरफ दो ब्यूल्ट इमेज बनेगी तो कैसी बनेगी इसके अंदर रियल एंड इनवाटेड रियल एंड इनवाटेड रियल एंड इनवाटेड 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 में तो यह था आपका नव जैट बिट्विन एफ-1 टू-1 की बीच में रख्खाओ पिमेज-गावनी तुएप से टुएप स्वेफ व्टू से परेड बनेएं देखो दूर बनी है तो ब्योंट टूए फ्टू इन लार्ज रियल एंड इन वक्ति इमेज बनेगी अब्जेक्ट इस प्लेस्ट एफ-1 ऑफ-कन्वैक्स लेंज कुंसा है कन्वैक्स लेंस्थ पहले नियुक्त प्रेंसिपल एक्सिज हो इसके बाद लेंस कैसा है आपका लैंस से कन्वैक्स तो यह बताया आपको सेम परोशीफ प्लगरां डोटी डोटी इसतर लाइन ड़ा कर लेनी इस तरह आपने और अपना दोटीकल सेंटर यह हमारी काम का यह इसको इलाए इधर आपका यह से सेंटर और यह होगया की सेंटर इसके बाद क्या करना लेबलिंग करेंगे इसकी यह इदर वाला क्या हुता है लाफ वाला एफ़ उन होता है जिए की फॉम में फॉन ही लिखना है यह 2 फ़तू यह वंगया ओगया यह को हो गया चुछ आप टू ठीक है इसके बाद क्या करना देखो प्रूजट कहा है उब्जेक्ट अज़ा गया फोकस पे यह आको प्रूज़ पर आप ले लिए यह फोकस हो गया इसके बाद क्या बताया आपको सेम तरीका फर्स्ट पैरलल टू यह से जाएगी इस लाइन तक लेकर आनी है और क आठी है तो जो आपकी सेक्टम रेज कहा है से पास होतीज आपको पता है ओप्षिकल open से पास होती है तो अप्षिकल सेंटो यह आपको यह यह उप्षिकल सैंटर पता गई दो Somebody लिए जो आपको अबजेक्ट था फिर्स्ट वे गई डार्ल टुप का से पास होती हमेश्ञ सेटेजर से पैरल लाइन का मतलब कर आहें फार्य को यह इन्फिनिटी पे मिलें इन मेज़का बनेगी इन्फिनिटी फे बनेगी तो क्या बहुत-बहुत लार्ज बनेगी इनलार्ज बनेगी तो यह डायराम थी आपको बनाना था इसके बाद क्या बतानी आपको पोजिशन आप दी इमेज फॉर्म्ड तो पोजिशन आपका फॉकस पे था तो इमेज का मनी है एट इन्फिनिटी एट इन्फिनिटी इन्फिनिटी दिमाग मिठा लिजी जब भी उबजेक्ट इन्फिनिटी पे तो इमेज फॉकस पे अगर फॉकस पे तो इमेज बनेगी इन्फिनिटी पे बहुत बड़ा है डिको नहीं हाइली इनलार्ज कह सकते है या इन फाइट नार्ज कह सकते है इन भाइट लि-ई-उ अ ई भाइट- लि-ई-ई-ई-ड लि-ई-डब कर दें हो तो आप हाई-ली कह सकते हैं हाई-ली कि ब्रेकर लिखना हाई ली कोई एक वार यूज़ कर सकते हैं हाई ली कोई भीक लगा सकते हैं इन लार्स्ट बहुत बहुत बड़ी बनी है बनती है बनेगी देखी हमेशिया फोकस से स्टार्ट करके जब बिदाई तरफ बनती है दाई तरफ का मतलब क्या है रियल एंड वर्च्वाँ अब और है एंड रियल और इंवाइटिट रियल एंड क्या होती है में इन वाइटिड होती है इन वाइट इन वाइट इस था जब अपकर कहा हो फोकस पे हो गाए फोन पे तो इमेज कहां बनी इंफिनिटी पे बनती है यह हाइली इनलार्ज बनती है रिल एंट इनवक्टिड बनती है और अब्जेक्ट इस प्लेस्ट बिट्विन में फोकस एफ और अप्टिकल सेंटर ओफ कन्वेक्स लेंस ड्राइड आराम शोविंग पोजिशन साइज नेचर तो देख क्या है लैंस कुन सा कन्वेक्स लेंस है लैंस देखती क्या करना सबसे पहले आपको यह हो गया आपका सप्ट्रेंड कर लेना है के बासब्स क्या करना आपको लैंस बनाना है विसाव में उता है तो सब लगा लिए इसकेश लेंस को करना करना है जो वीद से मोटा यानि बता एक होता है ते आरोसे पतला होता है इसके बाद ग्या है आथ श्रण मीखेंगक्राइब कैंदक्राइब कर यह नाल सीट दिसका सेंटर है तक्राइब तक आपको कमपास पुक्राइब को लेना है कम पाइस और प्रिकल कंदक्राइब यह पी सबादो यकान नहीं नहीं है यह आपका आये तो यह आपका आफ है यह कितना है तो जोना वह और फोकस तरह भी रखते हो चाहिए और एक स्टूस्ट में अगर शुच्प अब्जट काह रखा देखे है फोकस और ऑप्तिकल के पीच में जब différend सब्सक्राइब करना है आपकी तरीका फॉलो करना है फॉस्ट वेस्ट गोज टू पैरलल इस तरह से यह पैरल गई वह कहां से पास हो गया आपकी होती है इस तरह से और सथ कहां से पास होगी आपकी optical center से पास होगी तो सेकिन pessoal center सोंतर है यह से इस तरह पास होगे देखी दर बढ़ते जार सनुरुत कम विलकी टेखाई देगी तो लेंस यह नहीं किया अगर आपको बढ़ाएंगे या पे पूदे इस तरह बढ़ते दिखाए तो इस तरह आपको इसको बढ़ाएंगे तक पाती पर यह पर तो जा पर दिखाई दे रही है मिली कहां पर कि जो को दिखाई देरी तो इसकोrá कि ऄए बने का आप्रवार ऑब्जेक्ट की एमेश तहा और इसका नाम अगर अग闇 विए किया है यह इस होई है हमारी एक डैस बी दैस तो भी तरफ बनी है तो विट्व इमिज हमेशए लैंस देस्ट में बाइस बनती है यह याद रखो एमेज अगर बंती है वो कैसी है विट्वल है तो इस तरह से आप कुछ को बना था रे चुछ दीक्वार फोकस से यह गया इस तरह से से कहां से पास होई ओप्टी कल सेंटर से इस तरह मिलेगे नहीं तो पिछी तरह बढ़ाया तो यह मिलती दिखाई दे रही है तो यह मेज कैसी बनी है विर्चुल एरेक्ट इमेज बनी है अब इसके बाद क्या करना है इसकी नेचर पोजिशन बतानी है तो देखे पोजिशन कहा है अबजेक्ट जब आपका एफ और ऑप्टिकल सेंटर के बीज था तो आपकी जो इमेज फॉर्म रही है इसको इमाल इस तरह लेता हूं यह ले state object जब यह चीन कहला हो नभी अवब्जेक्ट उसी तरह है तीक के ऑंदी सेंडल साइज अ कि अथ साध्से EM साइट कि तरफ वेचे टली सेम साइट का उपजेक्ट की तरह हुआ कि सेम साइट इस तरफ औब्जेक्ट की तरफ आई है जिस तरफ औब्जेक्ट है देखिए उब्जेट कहां लैफ साइड में है तो इमेज भी कहां बनी है लैफ साइड में बनी है तो साइज ओफ इमेज कहां बहुत काफी बड़ा है इन लास्ट अब अब आख अ करना था कर नेच्टर ओफ इमेज ज्याद रखता है इमेज इरेक्ट होती है इएक्ट है इसिदी मेंज बनी है एरेक्ट में जब है बने Psalm कैसे होगी विर्ष चुल हो तो मेरो यह लैंश डाट इमेज क्या होगी में स्या विर्ष चुवा अब आपका यानि जब पोजिशन ओफ ऑबजेक्ट क्या है रेकिए जहां से अब अबजेट कहां रखा आपका उप्टिकल सेंटर फोकस के बीच में रखते हैं तो इमेज कैसी बनती है याद रखिए फोकस कभी विदाई तरफ ऑबजेक्ट होगा इमेज में से एरेक्ट बनेगी विर्चुल बनेगी तो यह थे आपके कनवेक्स लेंज के भी पास्केस रियल बने हैं और एक कैसा बना है विर्चुल इमेज बनी है देखिए पहला केस क्या था जब ऑबजेट कहां पे था इंफिनीटी पे था ऑबजेक्ट इंफिनीटी पे था तो इमेज कहां बनी फोकस पे बनती है सेकंड आप देखिए जब आपका ओबजेट कांए ब्योंड फ्रफवान है यहां से इतर है तो इमेज कहां बनी है आपकी देखना बीट्विन एस्ट यह बनी है देखिए बिल्कुल तीसरा केस जो हाबका देखिए भप अबजेक्ट कहां पे और है तो इमेज भी कांबनी देखिए इमेज कहां बनी है बहुत बड़ी बनी उसमें छोटी तिसमें के बड़ी बनी है यानि ब्योंड टूएफ टू इन लार्ज रियल एंड इनवर्टिट बनी है अब जब अब्जेक्ट पात्वा केस क्या है आप तरब अब्जेट कहा आगया फोकस पे आगया फोकस उबद्ध कहां बनेगी इंफिनिट बनेगी इंफाइटी लार्ज बनेगी रियल एंड इनकर इनवर्टिट बनेगी फोकस से लेके इस तरफ कहीं भी रख देया आप उब्जेक्ट इम्याज में अब करनफेंश की बनेगी लास्ट केस वह इसमें विर्चुल इमेज बनती यह वह कब बनती है दर्कित से मिर्रों या लैंस हो जब फोकल से इस तरह राइट राइट साइड में आप रखेंगा उबजेक्ट को तो इमेज में से बनेगी एरेक्ट बनेगी विर्चुल बनेगी अज़ा